Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको जीए का सेक्शन कवर करवा रही हूँ JKSSB class IV की recruitment का जो सिलेबस है उसका। मैं उसमें आपको INDIAN GEOGRAPHY और कैपिटल एंड स्टेट साथ साथ में करवा रही हूँ। मैं हर रोज़ आपको दो कैपिटल स्टेट्स करवाती हूँ। और अगर आपको हम लोगों की JKSSB की प्लेलिस्ट देखनी है तो देखिए आप हमारे चैनल पर जब आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको रीजनिंग की, GENERAL AWARENESS की और मैथ्स की तीनों की प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं, आप जाकर देख लीजिएगा। वहाँ पर आपको हमें हमारे पुराने लेक्चर्स भी मिल जाएंगे। आज मैं INDIAN GEOGRAPHY का लेक्चर फोर्थ करवा रही हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को भी ज़रूर जाके फॉलो कर लीजिए, जिनके सारे लिंक्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं इस वीडियो के नीचे। आ, इन सोशल मीडिया हैंडल्स पर हम रेगुलरली अपनी चैनल के पोस्ट्स डालते हैं, अपडेट्स डालते हैं, ताकि आपको पता चलता रहे कि हम अपने चैनल पर क्या-क्या करवा रहे हैं। तो देखिए आज का टॉपिक है पेनिनसुलर प्लेट्यू और पेनिनसुलर रिवर्स। अब पेनिनसुला मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था। पेनिनसुला क्या होता है? पेनिनसुला एक लैंड मास होता है which is surrounded by water on three sides, okay. और प्लेटू क्या हुआ? प्लेटू हुआ एक table land like surface structure, मतलब कि जैसे ये नॉर्मल, अ, हमारा, अ, ज़मीन है, उससे उठकर अगर कोई भी स्ट्रक्चर जो है वो ऐसा आ जाए, मतलब, अ, अगर मैं आपको बताऊं, ये देखिए, अगर कोई हमारा, ये अगर हमारी ज़मीन है और ज़मीन से थोड़ा सा एलिवेटेड हमारा एक प्लेन ज़मीन आ जाए, बट वो ज़मीन से थोड़ी सी एलिवेटेड है, ठीक है, तो वो क्या हो गया हमारा, this region is called plateau, okay. वही चीज़ इस पिक्चर में डिपिक्टेड है। देखिए, ये देखिए यहाँ पर टेबल टॉप बन गई है ना, यहाँ पर ये वाला जो हमारा एरिया है that is table top which is plateau, okay. So this, अब आपको बेसिक समझ आ गया होगा कि पेनिनसुलर और पेनिनसुला और प्लेटू क्या होता है। अब पेनिनसुलर प्लेटू की लोकेशन क्या है, देखिए हमने, अ, लास्ट time पढ़ा था कि यहाँ तक नॉर्दर्न प्लेन्स हैं और नॉर्दर्न प्लेन्स के नीचे जो भी ये वाला एरिया है ना, ये सारा जो है ये हमारा पेनिनसुलर प्लेट्यू है, ठीक है। सो वही हमने लिखा है, it lies to the south of northern plains. अब पेनिनसुलर प्लेटू को देख लेते हैं। It is a table land made up of old crystalline igneous and metamorphic rocks, okay. The plateau has broad and shallow valleys and rounded hills.
जो भी इस जो पेनिनसुलर प्लेटू है उसमें जो भी हिल्स होते हैं ना वो जनरली राउंडेड होते हैं। ऐसे हमने हिल्स क्या देखा हुआ है कि हमारे हिल्स ऐसे होते हैं, है ना, कोनिकल शेप में। बट यहाँ पर जो हमारे हिल्स होते हैं, क्योंकि ये बहुत पुराने हिल्स हैं, तो जो वेदरिंग है, वेयर एंड टीयर है, उसकी वजह से ये थोड़े थोड़े से राउंडेड हो गए हुए हैं, ठीक है। तो हमारा ये अगर हमारा पेनिनसुलर प्लेटू है, ठीक है, तो इसमें जहाँ यहाँ पे जितने भी हिल्स हैं वो सारे राउंडेड हिल्स होंगे। पेनिनसुलर प्लेटू अब देखिए अगर ये है तो ये ट्रायंगुलर शेप में है ना, तो वही लिखा है it is रफली a triangular in shape parallel to Ganga valley, क्योंकि यहाँ पर गंगा वैली थी तो इसके पैरेलल में ही आ रहा है, ठीक है। And its apex pointing towards the southern tip of country. ये देखिए ये वाला जो एपेक्स है इसका, ये कंट्री के सदर्न टिप को आ, की तरफ है, ठीक है, तो यही बताया हुआ है। अब देखिए the peninsular plateau is a one of the oldest landforms of earth. The peninsular plateau is flanked by, अब ये सबसे ओल्डेस्ट है और देखिए uh, इसके कहाँ कहाँ पे क्या क्या है। It's it's flanked by Aravalli on the north west, ठीक है, western Ghats, western Ghats in the west और डाइसेक्टेड ईस्टर्न घाट्स। अब भी जब मैं आपको आके वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स पढ़ाऊंगी तो आपको पता चलेगा मैंने डाइसेक्टेड क्यों बोला है। Western Ghats are locally known as, Western Ghats को सह्याद्री, नीलगिरी, अनामलाई और कार्डमम हिल्स के नाम से भी अलग अलग जगह पे जाना जाता है। पेनिनसुलर रिवर्स जो होती हैं वो generally west to east flow करती हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी रिफ्ट वैलीज हैं। रिफ्ट वैलीज क्या हो गया, मतलब पेनिनसुलर प्लेटू में आपको बहुत सारी रिफ्ट वैलीज मिलती है। रिफ्ट वैलीज का मतलब हो गया कि आपकी आ, कुछ रिवर्स जो होती हैं वो ऐसे फ्लो कर रही हैं और उसके आगे पीछे जो है ना हाई हाई सरफेस होती है, मतलब कि आपको ऐसे लगता है जैसे बहुत ही गहराई में जाके वो रिवर फ्लो कर रही है, वो होगी आपकी रिफ्ट वैलीज। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपके आगे जो जो हमारे हैं ये अरावली आ गया हमारा, विंध्या, सतपुरा, ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए सारे। फिर ये आपके डाइसेक्टेड देखिए टूट टूट कर है ना ईस्टर्न घाट्स, ये डाइसेक्टेड ईस्टर्न घाट्स और ये वेस्टर्न घाट्स। और इसी के साथ मैंने यहाँ की रिवर्स भी रखी हुई हैं, ये देखिए नर्मदा और तापी जो कि हमारी वेस्टवर्ड फ्लो कर रही हैं, और बाकी सब महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी ये चारों बे ऑफ बंगाल में जा रही हैं और ये ईस्टवर्ड फ्लो कर रही हैं, ठीक है। अब देखिए अब क्योंकि अब हम आगे पेनिनसुलर प्लेटू को पढ़ेंगे तो एक चीज़ आप देखिए कि जो भी हमारे पेनिनसुलर प्लेटू में तीन चीज़ें हैं, ओके। एक है यहाँ पर महानदी के ऊपर, दिस इज छोटा नागपुर प्लेटू, ठीक है। एक है नर्मदा के ऊपर और अरावली के नीचे, ये देखिए ये था ना अरावली, यहाँ से देखिए ये अरावली था, अरावली के नीचे और नर्मदा से ऊपर दिस इज सेंट्रल हाईलैंड्स, This is Chota Nagpur plateau. और उसके बाद नर्मदा से नीचे ये, ये रीजन जो है दिस इज डेक्कन प्लेटू, ठीक है। और इसके यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दिस इज वेस्टर्न घाट्स और ये वाला जो रीजन है दिस इज ईस्टर्न घाट्स। ओके, तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अब मैंने आपको बताया कि जो हमारा पेनिनसुलर प्लेटू है वो सेंट्रल हाईलैंड्स और डेक्कन प्लेटू में डिवाइडेड है। सेंट्रल हाईलैंड्स के टाइप्स देखिए, मालवा प्लेटू, बुंदेलखंड, बघेल, बघेलखंड और छोटा नागपुर प्लेटू। और डेक-, डेक्कन प्लेटू के कौन कौन से हैं? Deccan trap, western Ghats, eastern Ghats और north east extension of Deccan plateau. तो चलिए आगे पढ़ लेते हैं इनके बारे में। ये मैंने आपको ऑलरेडी डिवीजन बता दी हुई है तीनों की। तो, अ, ये सेंट्रल हाईलैंड्स का देखिए, अब सेंट्रल हाईलैंड्स अरावली से लेके विंध्यास तक, या फिर आप बोल सकते हैं Aravalli, अ, नॉर्थ ऑफ, अ, नर्मदा। ओके, तो central highlands lie to the north of Narmada river. इसकी एलिवेशन जनरली 700 टू 1000 मीटर्स है अबव द सी लेवल। अ, इसमें कौन-कौन सी रिवर्स मेनली फ्लो करती हैं? केन, बेतवा, चंबल, सिंध, ठीक है, और सारी south west to north east, क्योंकि जो सेंट्रल हाईलैंड है उसकी एलिवेशन कुछ इस टाइप की है कि ये सेंट्रल हाईलैंड्स जो है ना, ये आप मान लो कि इस तरह से इसकी एलिवेशन है, ठीक है। नहीं, एक सेकेंड, इसकी एलिवेशन जो है ये इस, अ, this is our south west, मैं हाँ दिस, अ, हाँ, तो ये हमारा रहा, इसकी जो नदियाँ हैं वो सारी ऐसे बहती हैं। जो केन, बेतवा, चंबल, ये किस में जाके मिलती हैं? ये यमुना में मिलती है ना। अगर आपने इसकी ट्रिब्यूटरीज पहले देखी हो तो इसकी सारी ट्रिब्यूटरीज इस तरह से बहती हैं, मतलब साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ मूव करती हैं, ठीक है। तो ये लाइन यही इंडिकेट कर रही है। उसके बाद मेजर पोर्शन जो है वो मालवा प्लेटू में, अ, मालवा प्लेटू कवर करता है सेंट्रल हाईलैंड्स का। फिर, अ, सेंट्रल हाईलैंड्स जो है वो वेस्ट में वाइडर हैं और ईस्ट में नैरोअर हैं, इसीलिए, अ, जो साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ मूव करती हैं सारी रिवर्स। उसके बाद बुंदेलखंड और बघेलखंड जो हैं वो ईस्टवर्ड एक्सटेंशन में आ जाते हैं, ठीक है। तो मतलब कि ईस्टवर्ड एक्सटेंशन में हमारे ईस्टवर्ड में कौन आ रहा है? बघेलखंड और बुंदेलखंड। और उसके बाद plateau further extends eastward into the Chota Nagpur plateau, जो कि हमने देखा था अलग से, इसको हम अलग से भी पढ़ेंगे, कोई बात नहीं। तो अब देखिए छोटा नागपुर प्लेटू ये रिप्रेजेंट करता है north east, uh, projection of Indian plateau, क्योंकि हमने, अ, देखा कि जहाँ पे हमारा सेंट्रल हाईलैंड्स ख़त्म होता है वहाँ से हमारा छोटा नागपुर प्लेटू शुरू होता है। और मैंने आपको मैप में बताया था कि ये महानदी रिवर के नॉर्थ में है, ठीक है। जनरली ये, अ, झारखंड में मोस्टली है, उसके बाद कुछ पार्ट्स इसके उड़ीसा में हैं, वेस्ट बंगाल में है और छत्तीसगढ़ में है। इसे स्टोर हाउस ऑफ मिनरल रिसोर्स भी बोला जाता है क्योंकि इसमें बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है। दामोदर वैली जो है यहाँ का एक वैली है जो रिच है कोल में और प्राइम सेंटर है कोकिंग कोल का इंडिया में, ठीक है। उसके बाद तीन प्लेटूज यहाँ पे, तीन जो मेजर हमारे फीचर्स हैं जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट है आपको पढ़ने वाले, दामोदर रिवर के नॉर्थ में हजारीबाग प्लेटू है, साउथ में रांची प्लेटू है और राजमहल हिल्स जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न एज जो है छोटा नागपुर प्लेटू का वहाँ पे है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, डेक्कन प्लेटू का पढ़ लेते हैं अब। लार्जेस्ट प्लेटू है हमारे इंडिया का, ठीक है। ईस्ट और वेस्ट में दोनों में इसके घाट्स हैं, ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स, और ये दोनों जहाँ कर कहाँ मिलते हैं, जहाँ पे आ, मतलब ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट्स के कहाँ जहाँ मिलते हैं वहाँ पर इसका सबसे सदर्न मोस्ट पॉइंट बन जाता है। इसकी एवरेज एलिवेशन जो है वो 2000 फीट है, दैट मीन 600 मीटर्स है, और ये बसाल्ट और ग्रेनाइट से बना हुआ है। इसकी जो जनरल स्लोप है वो वेस्ट टू ईस्ट है, मतलब कि ये अगर हमारा डेक्कन प्लेटू है वो इस तरह से है, इसकी स्लोप ऐसे है, ये ये ऐसे जा रहा है, दिस इज़ वेस्ट और दिस इज़ ईस्ट, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं। It is a triangular in shape, of course हमने देखा था पहले, जिसमें टॉप पर uh, सतपुरा है uh, और विंध्यास है। आपने देखा था पहले सतपुरा और विंध्यास जो है वो इसके टॉप पे हैं। महादेव और मैकल जो है इसके नॉर्थ में है। ये सब हिल्स हैं, ठीक है। महादेव और मैकल हिल्स, सतपुरा और विंध्यास हिल्स। मैंने सतपुरा और विंध्यास तो आपको पिछले मैप में बताया ही है, ठीक है। उसके बाद वेस्टर्न घाट्स वेस्ट में है और ईस्टर्न घाट्स ईस्ट में है। उसके बाद हमने पढ़ा था कि एक नॉर्थ ईस्ट एक्सटेंशन भी है डेक्कन प्लेटू की, तो वहाँ पर मेघालय कार्बी आंगलोंग प्लेटू, ये देखिए Meghalaya Karbi Anglong plateau, northern Cachar hills, और उसके बाद ये जो गारो खासी जैंतिया हिल्स हैं जो ये भी बहुत प्रोमिनेंट है और ये जो हैं ये वेस्ट टू ईस्ट हैं, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। ये देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि ये विंध्यास और सतपुरा जो हैं इसके नॉर्थ वेस्ट में है। यहाँ पर डेक्कन प्लेटू का नॉर्थ ये पड़ता है, तो यहाँ पर हमारे मैकल हिल और जो हमने इसके साथ पढ़ा था, देखिए मैकल हिल और महादेव हिल्स जो हैं वो इसके नॉर्थ में है। उसके बाद हमारे वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स जो है वो डेक्कन प्लेटू को कवर कर रहे हैं, ओके। तो ये रही हमारी रिवर्स ऑल्सो जो मैं इसके साथ आपको दिखाती रहती हूँ ताकि आपको पता चले। अभी हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले कि महान महानदी के नॉर्थ में छोटा नागपुर प्लेटू है, तो देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद नर्मदा के साउथ में क्या बताया था मैंने आपको, डेक्कन प्लेटू है, और नर्मदा के नॉर्थ में टिल अरावली टिल अरावली क्या है? हमारा सेंट्रल हाईलैंड्स था, ठीक है। ये हो गया हमारा पेनिनसुलर प्लेटू। अब देख लेते हैं वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के बारे में। हमारी वेस्टर्न घाट्स जो हैं वो तापी से लेके कन्याकुमारी तक स्ट्रेच होती हैं, ठीक है। और हमारी जो ईस्टर्न घाट्स हैं वो वो महानदी वैली से नीलगिरीज तक स्ट्रेच होती हैं, ठीक है। इसकी एवरेज हाइट है, पहले वेस्टर्न घाट्स को पूरा पढ़ लेते हैं। वेस्टर्न घाट्स की एवरेज विड्थ जो है वो है फिफ्टी टू एट्टी किलोमीटर्स, ठीक है। और इनमें पेनिनसुलर रिवर्स जो हैं वो मोस्टली पेनिनसुलर रिवर्स जो हैं वो वेस्टर्न घाट से ही ओरिजिनेट होती हैं, मैं आगे आपको बताऊंगी। वेस्टर्न घाट्स जो हैं वो कंटिन्यूस हैं और पासेस यहाँ पे क्यों मैं आपको ऐसा बोल रही हूँ क्योंकि आपने जब हिमालयस पढ़ा था तब पढ़ा था कि वहाँ पर भी पासेस थे, है ना। तो वेस्टर्न घाट्स आप मान लीजिए नॉट लाइक उतनी हाइट, बट वेस्टर्न घाट्स क्योंकि कंटिन्यूस हैं तो यहाँ पे ये इसकी भी हाइट काफ़ी है as compare to Eastern Ghats, तो यहाँ पर भी पासेस आपको मिलेंगे। एवरेज एलिवेशन जो है वो 900 टू 1600 मीटर्स है। हाईएस्ट पीक यहाँ पे अनामुदय अनामुदी है, अनामुड़ी है, ठीक है। उसके बाद वेस्टर्न घाट्स जो हैं यहाँ पर ओरोग्राफिक टाइप ऑफ रेनफॉल होता है, ये मैं जब आपको क्लाइमेट पढ़ाऊंगी तब पढ़ा दूंगी। वेस्टर्न घाट्स जो है उन्हें मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इन्हें सह्याद्री, नीलगिरी हिल्स और अनामलाई हिल्स और कार्डमम हिल्स भी बोला जाता है। आपको पता होना चाहिए किस स्टेट में इसे क्या बोला जाता है। ईस्टर्न घाट्स का पढ़ते हैं, ऑलरेडी हमने पढ़ लिया, महानदी से नीलगिरीज तक एक्सटेंड होता है। एवरेज विड्थ इसकी 100 टू 200 किलोमीटर्स है। आ, कोई मेजर रिवर नहीं है ईस्टर्न घाट में, सब ड्रेन ही होती है ईस्टर्न घाट से, इसलिए इसे आ, हम बोल सकते हैं कि ये डिसकॉन्टिन्यूस भी है। ईस्टर्न घाट्स जो हैं वो डिसकॉन्टिन्यूस हैं और लो हिल्स हैं as compare to Western Ghats, ठीक है। देखिए अगर मैं आपको बताऊँ ना तो वेस्टर्न घाट्स ऐस, ऐसे है, वेस्टर्न घाट्स ये बीच का एरिया है और फिर ये ईस्टर्न घाट्स है। तो आप देख लीजिए ये वेस्टर्न घाट्स है और ये ईस्टर्न घाट्स है, तो आराम से पता चल रहा है कि इसकी हाइट ज़्यादा है और इसकी हाइट कम है, ठीक है। तो अब इस फिगर का तो मैं आपको बाद में जब रेनफॉल पढ़ाऊंगी तब मैं अच्छे से बताऊंगी आपको इसके बारे में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। एवरेज एलिवेशन यहाँ के 600 मीटर्स है। उसके बाद हाईएस्ट पीक यहाँ पे जिंग जिंघाड़ा है, ठीक है। उसके बाद जो ईस्टर्न घाट्स हैं वो ऑलमोस्ट पैरेलल हैं मानसून्स की, ये मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है इनको मलिया और मडुगुला कोंडा भी बोला जाता है उड़ीसा में, और नलामलाई और पलकोंडा रेंजेस बोला जाता है आंध्र प्रदेश में। ओके, सो ये भी आपको पता होना चाहिए। लेट्स मूव फॉरवर्ड. यहाँ पे देखिए अब हम पेनिनसुलर रिवर्स पर आ गए हैं।
देखिए अब हमारी जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं मोस्टली जो हैं वो वेस्ट से ईस्ट फ्लो होती हैं, है ना। ये मेजर चार रिवर्स हैं हमारी जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं जो वेस्ट टू ईस्ट फ्लो होती हैं, ठीक है। और दो रिवर्स जो हैं हमारी नर्मदा और तापी, ये दोनों हमारी जो है ईस्ट टू वेस्ट फ्लो होती हैं, ठीक है। नर्मदा और तापी क्यों डिफरेंटली फ्लो होती हैं इससे, क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा था पहले कि पेनिनसुलर प्लेटू जो है हमारा, इसमें रिफ्ट वैलीज हैं। तो नर्मदा और तापी जिस रीजन में पड़ते हैं, दिस इज बिटवीन हिल्स, ठीक है। तो यहाँ पर रिफ्ट वैलीज बनी हुई हैं, इसीलिए ये रिवर्स जो हैं ये एक तो इनका जो पाथ है वो कंपैरेटिवली स्ट्रेट होता है एज कंपेयर टू बाकी रिवर्स, ठीक है। और क्योंकि रिफ्ट वैली से जा रही हैं इसीलिए इनको जो पाथ मिलता है ये उसी पाथ से अरेबियन सी में ड्रेन हो जाती हैं। ओके, सो uh, पहले ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स देख लेते हैं। अभी हमने मैप में भी देखा महानदी, महानदी जो है वो रायपुर डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है, जो कि छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। मैंने आपको छत्तीसगढ़ के स्टेट के बारे में ऑलरेडी पढ़ा दिया है। उसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं वो हैं सियोनाथ, इब, हसदेव, तेलन, ओंग। ओके, उसके बाद गोदावरी रिवर, जिसे आपको पता है कि ये सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है इंडिया की और लॉन्गेस्ट पेनिनसुलर रिवर है। इसे वृद्ध गंगा और दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। दक्षिण Ganga because of the reason कि ये लॉन्गेस्ट रिवर है दक्षिण भारत की, इसीलिए इसे दक्षिण गंगा भी बोला जाता है, ठीक है। और ये नासिक से राइज होती है। इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं मनेर, सबरी, इंद्रवती, मंजीरा और किन्नरसनी। अब कृष्णा रिवर के बारे में देख लेते हैं। कृष्णा रिवर जो है वो वेस्टर्न घाट से राइज होती है महाबलेश्वर, महाबलेश्वर के पास। महाबलेश्वर कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। ओके, सो इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज हैं तुंगभद्रा, घटप्रभा, कोयना, मूसी। कावेरी रिवर का देखिए, कावेरी रिवर जो है वो लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है। जो गोदावरी है वो लॉन्गेस्ट पेनिनसुलर रिवर है और जो का, कावेरी है वो लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है। क्या मतलब कि इसमें सबसे आ, मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर इस रिवर में है। ओके, सो इसको गंगा ऑफ द साउथ भी बोला जाता है। इसका जो ओरिजिनेशन है वो कहाँ से है? Brahmagiri range of Western Ghats. और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज है मेन वो है हेमवती, लोक पावनी और शिमसा। अब कुछ रिवर्स और भी हैं जो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं। तो दो रिवर्स हैं, स्वर्ण रेखा और ब्राह्मणी, ये दोनों जो हैं ये रांची प्लाटू से ओरिजिनेट होती हैं, ठीक है। अब वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स देख लीजिए। पहली आ गई नर्मदा, हमने देखा अभी नर्मदा के बारे में, ये वन टेंथ पार्ट इसका जो है वो गुजरात में है, ठीक है। अब ये राइज होती है अमरकंटक प्लेट्यू से और गम, गल्फ ऑफ खंबत में जाकर ड्रेन कर जाती है अपने आप को, कहाँ पर, अरेबियन सी में, ठीक है। और यहाँ के जो आपको मेजर फॉल जो आपको याद रखना है वो है धुआधारी धर फॉल्स, जो कि जबलपुर में है, ठीक है। फिर उसके बाद तापी रिवर जो है वो बैतूल डिस्ट्रिक्ट से निकलती है एमपी में। इसे ट्विन या फिर हैंडमेड ऑफ नर्मदा भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये भी नर्मदा की तरह ही जो ईस्ट टू वेस्ट फ्लो होती है, इसलिए इसे ट्विन ऑफ नर्मदा भी बोला जाता है। फिर तीसरी जो है वो साबरमती है। साबरमती क्या राजस्थान वाली साइड से बहती है, अरावली से निकलते हुए वो अरेबियन सी में ड्रेन हो जाती है। फिर आगे माही रिवर, वो विंध्या से निकलते हुए वो भी अरेबियन अरेबियन सी में ड्रेन हो जाती है। एक रिवर और है जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, दैट इज लूनी रिवर, ठीक है। कौन सी? लूनी रिवर। लूनी रिवर जो है वो अपने आधे रास्ते में ही अपना जो जो आप अपना ट्रेल है वो खो देती है और ये गुम हो जाती है। It is the only river जो डिसअपेयर हो जाती है अपने पाथ को कंप्लीट किए बिना, ठीक है। अब I am sorry, ये मेरे ख्याल से दो बार ही आ गया है स्वर्णरेखा और ब्राह्मणी, ये यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर लूनी रिवर आना चाहिए था, यहाँ पर सॉरी मैं पीडीएफ में ठीक कर दूंगी, यहाँ पर लूनी रिवर आएगा। ओके, सो लूनी रिवर अरावली से आ, निकलती है, इसे सॉल्ट रिवर भी बोलते हैं, और ये रन ऑफ कच्छ में गुम हो जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अब ये मैंने कंपैरिजन बताया हुआ है हिमालयन रिवर्स और पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में, क्योंकि हमने ये दोनों कवर कर लिए हैं। अब आपको पता होना चाहिए कि पेरेनियल का क्या मतलब होता है। पेरेनियल मतलब जो जो हर time बहती है, इसका पानी कभी कम नहीं होता। नॉन पेरेनियल जो मानसून के ऊपर डिपेंड होती है, ठीक है। उसके बाद ये डेल्टा फॉर्म करती है, ये एस्चरीज फॉर्म करती है। डेल्टा और एस्चरी में आपको डिफरेंस मैं आगे बताऊँगी। ये मियांडरिंग, मियांडरिंग मतलब जो ऐसे ऐसे रिवर बहती हो और स्ट्रेट रिवर बहती हैं जो पेनिनसुलर रिवर्स होती हैं। बेडरॉक इसका सॉफ्ट होता है, ये थोड़ा कोर्स होता है। इसके बाद ये स्नो और रेन से फेड होती हैं, सिर्फ रेन से फेड होती हैं। ये जनरली लार्ज होती हैं और ये स्मॉल होती हैं। नॉर्दर्न प्लेन से निकलती हैं जनरली।
सॉरी ये जनरली नॉर्दर्न प्लेन्स को इरिगेट करती है और ये डेक्कन प्लेटू को इरिगेट करती हैं और ये वी शेप्ड वैली बनाती हैं और यू शेप्ड वैली बनाती हैं। ये भी मैं आगे आपको बताऊंगी वी शेप्ड और यू शेप्ड वैली के बारे में। Though it is not that important from your exam point of view, ठीक है। तो ये आ गया कंपैरिजन। अब ये कुछ रिवर्स हैं जिसके बारे में आपको पढ़ना है और आपको याद करना है कि कौन सी रिवर जो है वो कहाँ से निकल के कहाँ फॉल होती है, ओके। और ये कुछ लेक्स हैं हमारी इंडिया की जो कि इम्पोर्टेंट है। आपको बस ये पता होना चाहिए कि ये लेक कौन सी स्टेट से है और ये इनमें से कुछ फ्रेश वाटर लेक्स हैं जैसे कि वूलर लेक आपको पता होगा जे एंड के की, ठीक है। और कुछ सॉल्टी लेक्स हैं, कुछ सलाइन लेक्स हैं, कुछ लगून लेक्स हैं, ये सब आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर आज की दोनों हम स्टेट्स देख लेते हैं। पहली स्टेट है हमारी गुजरात, यहाँ के डिस्ट्रिक्ट्स हैं थर्टी थ्री, कैपिटल है गांधीनगर। ये ज्वेल ऑफ वेस्टर्न इंडिया भी बोला जाता है, मैनचेस्टर ऑफ द ईस्ट। इसकी सबसे लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है हम सब आ, हमारी सारी स्टेट्स में से। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ सॉल्ट और लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ ग्राउंड नट भी है, ठीक है। यहाँ पे मेजर रिवर जो है साबरमती, नर्मदा और तापी, ये तीनों हमने देखी। स्टेट एनिमल है एशियाटिक लॉइन जो कि जो कि वर्ल्ड फेमस है और गिर फॉरेस्ट जो है वो अकेला एशियाटिक लॉइन का घर है पूरे वर्ल्ड में, ऐसा बोला जाता है। स्टेट फ्लावर यहाँ का है मैरीगोल्ड। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है वेस्टर्न घाट्स। नेशनल पार्क जो है वो है black buck national park, Gir forest national park, marine national park और gulf of Kutch Vansda national park. Wild life sanctuaries है Gir wild life sanctuary, black buck wild life sanctuary, Nal Sarovar Nal Sarovar by bird sanctuary, Jambughoda, ये इंपॉर्टेंट है, आजकल आता है एग्जाम में, जम्बुघोड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और Kutch desert wild life sanctuary. अब नेक्स्ट स्टेट देख लेते हैं हरियाणा, जिसकी कैपिटल है चंडीगढ़। डिस्ट्रिक्ट्स है यहाँ पे 22 और ये जाना जाता है मिल्क पेल ऑफ इंडिया के नाम से। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मिल्क, अगर आप अमूल का भी देखेंगे तो हरियाणा में अमूल का मेजर प्रोडक्शन वहीं पर है, ठीक है। कुरुक्षेत्र यहाँ का जो एरिया, जो सिटी है वो जाना जाता है क्योंकि वो कुरुक्षेत्र ही था जहाँ पर महाभारत हुई थी हमारी। मेजर रिवर्स जो है वो है यमुना और घग्गर हकरा। स्टेट बर्ड है ब्लैक बक, बट अब स्टेट बर्ड इसका ब्लैक बक है तो आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, इसका स्टेट बर्ड ब्लैक बक है but state black buck national park कहाँ पर है? गुजरात में। ओके, सो स्टेट एनिमल है ब्लैक फ्रैंकोलिन, स्टेट फ्लावर है लोटस, स्टेट ट्री है पीपल, नेशनल पार्क्स है Kalesar national park, Sultanpur national park, wild life sanctuary है Chilchila wild life sanctuary, Kalesar wild life sanctuary, Khaparwas wild life sanctuary और अबू अबूब शहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बर्ड सेंचुरीज हैं भिंदवास बर्ड सेंचुरी और Khaparwas bird sanctuary. Okay, with this I complete my lecture. आज भी मैंने आपके लिए सिक्स क्वेश्चंस लाए हैं जिन्हें आपको सॉल्व करना है। कुछ के क्वेश्चंस अगेन आपको वीडियो में मिल जाएंगे और कुछ के जो आपको आंसर्स हैं वो आपको खुद ढूंढने हैं और कमेंट बॉक्स में आपको ज़रूर बताना है। मैं देख रही हूँ पिछली लास्ट दो वीडियो से आप लोग आंसर्स नहीं कर रहे हैं सिवाय कुछ स्टूडेंट्स के, तो आई विल हाईली रिकमेंड कि आप लोग आंसर्स कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। Thank you, keep studying hard and God bless you all.